नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जियो की नई सिम कार्ड को बिना फिंगरप्रिंट लगाए Face Authentication के माध्यम से कैसे निकाल सकते हैं। इसका पूरा प्रोसेस step by step guide के साथ एक नई Jio SIM कार्ड को निकाल के इसका लाइव प्रक्रिया दिखाने वाला हूं। दोस्तों, अभी हाल ही में जियो ने अपनी सिम कार्ड को चालू करने की प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया है। इससे पहले पिछले कुछ सालों में अगर आपने Jio Sim निकाले होंगे तो आपको ज़रूर पता होगा कि सिम निकालने के लिए आपको अपना फिंगरप्रिंट लगाने की ज़रूरत होती थी, मगर अभी जियो ने UIDAI के साथ मिलकर एक ऐसी तकनीक का इस्तेमाल किया है जिसकी मदद से आप बिना अपना फिंगरप्रिंट लगाए आप Face Authentication के माध्यम से जियो की नई सिम कार्ड को सफलतापूर्वक निकाल सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको UIDAI की Face Authentication तकनीक के बारे में पूरी जानकारी चाहिए तो आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में बताया गया है Face Authentication क्या है। इसमें Face Authentication से रिलेटेड काफ़ी सारे बातें बताई गई है तथा इस तकनीक के बारे में समझाई गई है। आइए अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं और देखते हैं Face Authentication के माध्यम से जियो की नई सिम कार्ड को कैसे निकाला जाता है। इसके लिए चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और जानते हैं इसका पूरा प्रोसेस। मगर इससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन ज़रूर कर लें ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
तो दोस्तों, इसके लिए जियो रिटेलर को अपने जियो पॉस प्लस के एप्लीकेशन में अपना लॉगिन आईडी एवं पासवर्ड से लॉगिन होना होता है, जिसका इंटरफेस कुछ इस तरह का होता है। इसमें आपको ई के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पे सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके मोबिलिटी को चुनना है और फिर डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिससे कस्टमर आधार ई के वाई सी की पेज खुलेगी। इसमें आपको इंटर 12 डिजिट वाले ऑप्शन में कस्टमर का आधार नंबर को यहाँ पे डालना है और अदर मोबाइल कनेक्शन वाले ऑप्शन में यदि कस्टमर का कोई और मोबाइल कनेक्शन है तो यस करें या फिर नो करें। उसके बाद नीचे में आपको फोटो वाले प्लस आइकन पर क्लिक करना है, जिससे आपकी कैमरा खुलेगी। इसमें कस्टमर का एक लाइव फोटो लेना है। ध्यान रहे फोटो क्लियर होना चाहिए और बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए। इसके बाद फोटो को आप देख लें कि सही है तो फिर इस क्लोज वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और उसके नीचे केवाईसी थ्रू में आपको दो ऑप्शन मिलता है, बायोमेट्रिक तथा Face Authentication. तो इसमें हम आपको Face Authentication के माध्यम से सिम को चालू करके दिखाने वाले हैं। तो Face Authentication वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं और I agree and capture वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, जिससे यहाँ से आधार फेस आरडी सर्विस के एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए कहा जा रहा है। तो इसमें मैं गेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, जिससे मैं डायरेक्ट प्ले स्टोर पे पहुंच जाता हूं और यहां पे इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेता हूं। इंस्टॉल होने में हो सकता है आपका कुछ लेट लगे, वेट करें, तब तक इंतजार करें। और एप्लीकेशन को इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे आपको अनइंस्टॉल का बटन मिलेगा। इसमें आपको अनइंस्टॉल नहीं करना है, इसे आपको बैक करना है और पीछे वापस आना है और यहाँ पे आपका जो भी परमिशन पिक्चर लेने की और रिकॉर्ड वीडियो करने के लिए उसे आप अलाउ कर दें। उसके बाद यहाँ पे कुछ फेस ऑथेंटिकेशन की गाइडलाइन आपको बताया जाएगा कि जो भी है, जिसका भी फेस ऑथेंटिकेशन आप करने चाहते हैं बिल्कुल सामने में रखें, दोनों कान दिखना चाहिए, किसी भी तरह की इसमें छाया यानी कि शैडो नहीं आना चाहिए उसके फेस में, और बिल्कुल सीधा होना चाहिए, नीचे से नहीं फोटो कैप्चर करें। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पर टिक करें और प्रोसीड बटन पर क्लिक करें, जिससे फेस ऑथेंटिकेशन की कैमरा खुल जाएगी। सामने कस्टमर को रखें और बिल्कुल ज़्यादा हिलाएं डुलाएं नहीं, और यदि एक बार में आपका फेस सही से कैप्चर नहीं हो पा रहा है तो आप दोबारा ट्राई करें और बिल्कुल सामने से रखें और कस्टमर को आंख बंद करके खोलने को कहें और थोड़ी देर तक वेट करें, होल्ड रखें, जिससे उसकी फोटो कैप्चर सक्सेसफुली हो जाएगा और यहाँ से आपका ई के वाई सी हो जाएगा। मतलब फोटो के थ्रू कस्टमर का ई के वाई सी हो गया, उसका फिंगर लगाने की ज़रूरत नहीं है। और कस्टमर का जो भी डिटेल है, नाम, फादर नेम, वो आपको यहाँ अगले स्क्रीन में मिल जाएगा। मैं इसे सिक्योरिटी रीजन से ब्लर कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे आगे मैं अल्टरनेट मोबाइल नंबर में कस्टमर की एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर को डालें और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिसके बाद यहाँ पे आपको प्रीपेड वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है यदि प्रीपेड सिम निकालना चाहते हैं तो, जिससे यहाँ पे आपके रिचार्ज का प्लान शो हो जाएगा। इनमें से आप जो भी प्लान के साथ कस्टमर का सिम चालू करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें और फिर उसके बाद रेफरेंस नंबर का ऑप्शन आएगा, इसमें आपको one two three four five डालना है और ओके कर देना है। जिसके बाद आपको यहाँ पे इस क्यू आर कोड वाले ऑप्शन पर टैप करना है और अपने जियो की नई सिम को स्कैन करना है। जिसके बाद यहाँ नीचे में जो भी ऑप्शन है वो सभी फिल आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, मैं इसे ब्लर कर दे रहा हूँ। और फिर पर्सन विथ डिसेबिलिटी में यदि वह व्यक्ति विकलांग है तो आप इसे यस करें, नहीं तो नो रहने दें और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें, जिससे एक बार यहाँ आप कस्टमर को डिटेल को मिला लें और फिर इस वाले ऑप्शन पर टिक करें और प्रोसीड बटन पर क्लिक करें। जिसके बाद एजेंट ऑथेंटिकेशन की पेज खुलेगी, इसमें भी आपको केवाईसी थ्रू में दो ऑप्शन मिलेगा। तो इसे भी यदि आप फेस ऑथेंटिकेशन के माध्यम से वेरीफाई करना चाहते हैं तो फेस ऑथेंटिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और I agree and capture वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। और फिर जिससे रिटेलर के फोटो लाइव फोटो कैप्चर करना है, आंख बंद करके खोलें और थोड़ी देर वेट करें, आपके इमेज कैप्चर हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे फेस ऑथेंटिकेशन के थ्रू वेरीफाई सक्सेसफुल हो गया है। अब फिर प्रोसीड बटन पर क्लिक करें और इसके बाद आपको कुछ देर वेट करना है। यहाँ पे कुछ फाइल अपलोड होता है जिसमें कुछ समय लगता है। उसके बाद यहाँ पे कैश वाले ऑप्शन पर क्लिक करें और फिर डन कर दें, जिससे उस नंबर पे रिचार्ज हो जाएगा और उसका सी ए एफ नंबर मिल जाएगा, मोबाइल नंबर भी मिल जाएगा और कुछ ही देर में जियो की नई सिम कार्ड चालू हो जाएगा।
इस वीडियो में हमने आपको बताया आप Jio Sim को फेस आइडेंटिफिकेशन की मदद से कैसे चालू कर सकते हैं। उम्मीद है यह वीडियो आपके लिए मददगार साबित हुई होगी। अपने सवाल और सुझाव साझा करने के लिए कृपया नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें और वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। सुरक्षित रहें और जीवन का आनंद लें।